नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To The Point channel में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस क्लास में ctet एग्जाम के लिए बाल विकास के अंतर्गत विकास के सिद्धांत से संबंधित कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए। देखिए दोस्तों, विकास के सिद्धांत का यह दूसरा क्लास है। यहाँ से ctet एग्जाम में प्रश्न जरूर पूछा जाता है, इसलिए आप लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, इनमें से कौन विकास का सिद्धांत नहीं है? ऑप्शन है, विकास एक धारी और एक आयामी होता है। क्या यह विकास का सिद्धांत है? तो देखिए दोस्तों, विकास एक धारी और एक आयामी नहीं होता, बल्कि विकास बहुआयामी होता है। इसलिए दोस्तों यह विकास का सिद्धांत नहीं है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन है, विकास ऊपर से नीचे और केंद्र से बाहर की ओर होता है, यह बिल्कुल सही है। तीसरा है, विकास आनुवांशिकता और संपोषण से प्रभावित होता है, यह भी सही है। विकास सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में होता है, यह भी सही है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। अगला प्रश्न है, शीर्षगामी सिद्धांत विकास के किस क्षेत्र पर लागू होता है? ऑप्शन है, गामक विकास, भाषा विकास, संज्ञानात्मक विकास, नैतिक विकास। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। देखिए दोस्तों, शीर्षगामी सिद्धांत विकास के गामक विकास क्षेत्र पर लागू होता है, इसलिए ए ऑप्शन राइट है। देखिए दोस्तों, शीर्षगामी विकास सिर से पैर की ओर होता है। इसका अर्थ है सबसे पहले मस्तिष्क क्षेत्र, फिर धड़ क्षेत्र तथा सबसे अंत में पैर क्षेत्र में शरीर के विभिन्न अंगों का विकास होता है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, भाषा विकास के संदर्भ में संवेदनशील अवस्था कौन सी है? ऑप्शन है, जन्म पूर्व का समय, प्रारंभिक अवस्था, मध्य बचपन, युवा अवस्था। देखिए दोस्तों, भाषा विकास के संदर्भ में संवेदनशील अवस्था प्रारंभिक अवस्था है, इसलिए बी ऑप्शन राइट है। इस अवस्था में बालक अपनी इच्छाओं, परेशानियों तथा जरूरतों को अपने हाव भाव द्वारा अभिव्यक्त करता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, बच्चों में भाषा विकास किससे प्रभावित होता है? ऑप्शन है, केवल आनुवांशिकता से, केवल पर्यावरण से, आनुवांशिकता एवं पर्यावरण दोनों से, ना आनुवांशिकता से, ना पर्यावरण से। देखिए दोस्तों, बच्चों में भाषा विकास आनुवांशिकता एवं पर्यावरण दोनों से प्रभावित होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए, ये सभी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। एक प्रगतिशील कक्षा केवल मूक श्रवण को प्राथमिकता देता है, या अधिगमकर्ताओं की व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सम्मान करता है, या अंक उन्मुख होता है, या अधिगम के व्यवहारवादी सिद्धांतों पर निर्धारित होता है। देखिए दोस्तों, एक प्रगतिशील कक्षा अधिगमकर्ताओं की व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सम्मान करता है, इसलिए बी ऑप्शन राइट है। प्रगतिशील शिक्षा दोस्तों कक्षा में विविधता को स्वीकार करती है और विद्यार्थियों की योग्यता, क्षमता व आवश्यकता के अनुसार शिक्षा व्यवस्था को बदलने पर बल देती है, इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, विकास है एक आयामी एक दिशीय में बदलाव किया जा सकता है, आनुवंशिकता द्वारा पूर्ण रूप से पूर्व निर्धारित। देखिए दोस्तों, विकास में बदलाव किया जा सकता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, विकास एक आयामी और एक दिशी नहीं होता, बल्कि विकास बहुआयामी होता है और इसमें बदलाव किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा पूर्णतः आनुवांशिकी द्वारा पूर्व निर्धारित होता है? ऑप्शन है मित्रों का चयन, आंखों का रंग, शैक्षणिक सफलता, शिक्षा में रुचि। देखिए दोस्तों, आंखों का जो रंग होता है ये पूर्णतः आनुवंशिकी द्वारा पूर्व निर्धारित होता है, इसलिए दोस्तों बी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, किसी व्यक्ति द्वारा आनुवंशिकी गुण माता-पिता तथा अन्य पूर्वजों से प्राप्त किया जाता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, विकास के किस क्षेत्र का संबंध बौद्धिक सामर्थ्य जैसे कि ध्यान, स्मृति, समस्या समाधान, कल्पना और रचना करने से है? ऑप्शन है संवेगात्मक क्षेत्र, संज्ञानात्मक क्षेत्र, सामाजिक क्षेत्र, शारीरिक क्षेत्र। देखिए दोस्तों, विकास के संज्ञानात्मक क्षेत्र का संबंध बौद्धिक सामर्थ्य जैसे कि ध्यान, स्मृति, समस्या समाधान, कल्पना और रचना करने से है, इसलिए दोस्तों बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, सना ने अपनी कमीज का बटन बंद करने व कलम पकड़ना सीखने से पहले गिलास और बोतल पकड़ना सीख लिया है, यह उदाहरण किस ओर संकेत करता है? ऑप्शन है विकास एक आयामी है, इस ओर संकेत करता है, या विकास की दिशा शीर्षगामी है, या विकास की दिशा अधोगामी है, या विकास का क्रम अनिश्चित है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, विकास की दिशा अधोगामी है। यह उदाहरण दोस्तों दर्शाता है कि विकास की दिशा अधोगामी है और विकास निकट से दूर की ओर के क्रम का अनुसरण करता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, बच्चों का विकास इनमें से किसका परिणाम है?
ऑप्शन है केवल आनुवंशिकता का, केवल वातावरण का, विद्यालय और शिक्षा का, आनुवंशिकता और वातावरण के बीच परस्पर अंतःक्रिया का। तो देखिए दोस्तों, बच्चों का विकास आनुवंशिकता और वातावरण के बीच परस्पर अंतःक्रिया का परिणाम होता है, इसलिए दोस्तों डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, एक बच्चा पेंसिल पकड़ने और लिखने से पहले गेंद फेंकने की क्षमता पा लेता है, यह स्थिति विकास के किस सिद्धांत की ओर इशारा करती है? ऑप्शन है शीर्षगामी सिद्धांत, अधोगामी सिद्धांत, विकास क्रम की एकरूपता, एकीकरण का सिद्धांत। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, अधोगामी सिद्धांत। याद रखिएगा, एक बच्चा पेंसिल पकड़ने और लिखने से पहले गेंद फेंकने की क्षमता पा लेता है, यह स्थिति विकास के अधोगामी सिद्धांत की ओर इशारा करती है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। अधोगामी सिद्धांत के अनुसार दोस्तों वृद्धि तथा विकास निकट से दूर की ओर के क्रम का अनुसरण करता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, गत्यात्मक और संज्ञानात्मक विकास होता है बाल्यावस्था तक, किशोरावस्था तक, वयस्कावस्था तक, संपूर्ण जीवन काल के दौरान। तो याद रखिएगा, गत्यात्मक और संज्ञानात्मक विकास संपूर्ण जीवन काल के दौरान होता है। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। याद रखिएगा, मानव विकास जीवन भर मनुष्यों के शारीरिक, संज्ञानात्मक और मनोसामाजिक विकास को संदर्भित करता है। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, शारीरिक लक्षण जैसे आंखों का रंग, ऊंचाई, बालों का रंग मुख्यतः पर्यावरणीय कारक द्वारा सुनिश्चित होते हैं या वंशागत होते हैं या सांस्कृतिक कारक द्वारा सुनिश्चित होते हैं या आनुवांशिक और पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का परिणाम होते हैं। तो याद रखिएगा, शारीरिक लक्षण जैसे आंखों का रंग, ऊंचाई, बालों का रंग ये वंशागत होते हैं। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। याद रखिएगा, समान लक्षणों का पीढ़ी दर पीढ़ी संतानों में पहुंचना वंशागत कहलाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, बच्चों के संदर्भ में विकास के अंतर्गत आते हैं केवल गुणात्मक परिवर्तन, केवल मात्रात्मक परिवर्तन, गुणात्मक एवं मात्रात्मक दोनों परिवर्तन, ना ही गुणात्मक और ना ही मात्रात्मक परिवर्तन। तो याद रखिएगा, बच्चों के संदर्भ में विकास के अंतर्गत गुणात्मक एवं मात्रात्मक परिवर्तन दोनों आते हैं, इसलिए दोस्तों सी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, वजन, बाल, दांत, लंबाई ये सभी दोस्तों मात्रात्मक परिवर्तन के अंतर्गत आते हैं, जबकि दोस्तों दृष्टि, सूझ, मानसिक योग्यता, क्षमता ये सभी गुणात्मक परिवर्तन के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक विकल्प सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल का उदाहरण है? ऑप्शन है लिखना, कूदना, दौड़ना, तैरना। याद रखिएगा, लिखना सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल का उदाहरण है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। देखिए दोस्तों, किसी कार्य को बेहतर तरीके से कर पाने की क्षमता का विकास होना गत्यात्मक विकास कहलाता है। अगला प्रश्न है, विकास के कौन से सिद्धांत के अनुसार गामक विकास शरीर के मध्य से शरीर के बाहरी सिरे की ओर होता है? ऑप्शन है शीर्षगामी, अधोगामी, प्रमस्तिष्कीय, परिधीय। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन अधोगामी। विकास के अधोगामी सिद्धांत के अनुसार गामक विकास शरीर के मध्य से शरीर के बाहरी सिरे की ओर होता है, इसलिए बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, बालक का विकास किन क्षेत्रों में बटा है? याद रखिएगा, बालक का विकास शारीरिक, संज्ञानात्मक, गामक और सामाजिक क्षेत्रों में बटा हुआ है, इसलिए दोस्तों सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सिद्धांत यह दर्शाता है कि विकास दिशात्मक है, सिर से पैरों की ओर? देखिए दोस्तों, शीर्षगामी सिद्धांत यह दर्शाता है कि विकास दिशात्मक है, सिर से पैरों की ओर है, अर्थात विकास ऊपर से नीचे की ओर चलता है। इसका अर्थ है कि सबसे पहले मस्तिष्क क्षेत्र, फिर धड़ क्षेत्र, अंत में पैर क्षेत्र में शरीर के विभिन्न अंगों का विकास होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कारक भौतिक एवं सामाजिक दुनिया की जटिल शक्तियों को संबोधित करता है जो किसी बालिका के अनुभवों को उसके विकास के दौरान प्रभावित करते हैं? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, लालन पालन। याद रखिएगा, लालन पालन कारक भौतिक एवं सामाजिक दुनिया की जटिल शक्तियों को संबोधित करता है जो किसी बालिका के अनुभवों को उसके विकास के दौरान प्रभावित करते हैं। लालन पालन का तात्पर्य विभिन्न पर्यावरणीय कारकों से है जो हमारे व्यक्तित्व लक्षणों, हमारे बचपन के अनुभवों, बच्चे की परवरिश, सामाजिक संबंधों और संस्कृति के बारे में बताते हैं। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तीसरी कक्षा के विद्यार्थियों के स्तर के अनुकूल सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है? ऑप्शन है दोस्तों के साथ दौड़ना, एक धागे में मोती पिरोना, सीढ़ियां चढ़ना, खरगोश की तरह फुदकना। देखिए दोस्तों, एक धागे में मोती पिरोना तीसरी कक्षा के विद्यार्थियों के स्तर के अनुकूल सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है, क्योंकि दोस्तों सूक्ष्म गतिक कौशल के अंतर्गत कलाई, हाथ, अंगुलियां, पैर, पैर की उंगलियां, होंठ और जीभ के छोटे गति को शामिल किया जाता है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी प्रवृत्ति या गुण पूर्णतः आनुवांशिक है? ऑप्शन है आंखों का रंग, बुद्धि, नैतिक विकास, सामाजिक कौशल। यह प्रश्न प्रीवियस ईयर एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, आंखों का रंग। आंखों का रंग पूर्णतः आनुवांशिक है क्योंकि इसको वातावरण द्वारा परिवर्तित नहीं किया जा सकता है।
जबकि बुद्धि, नैतिक विकास, सामाजिक कौशल विकास में वातावरण की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट है। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। यह क्लास आपको कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइए। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और comment में लिखकर ज़रूर बताइए।